जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि दूत कैसे मिलते हैं और जो है बालाजी महाराज के दूत किन लोगों को प्राप्त होते हैं और आपको जो है सारी जानकारी जो भी आपके मन में सवाल होते हैं आप पूछते हैं वो सारे आज क्लियर होने वाले हैं। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। हमें कई बार ऐसा लगता है कि बाबा की कृपा हमें प्राप्त हो जाए, बाबा के दूत हमें प्राप्त हो जाएं और दूत मिलने के बाद हम अनेक कार्य कर सकते हैं। ये बात सच्चाई है। क्यों? क्योंकि बाबा की शक्ति निराकार है और वो कुछ भी कर सकती है, उनके लिए असंभव कुछ भी नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये होती है, कहीं ना कहीं कोई भी शक्ति कोई ना कोई मर्यादा में बंधी हुई होती है। और हनुमान जी महाराज के जो दूत हैं, जैसा कि आपको पता है कि प्रभु श्री राम जो है वो मर्यादा पुरुषोत्तम हैं और उनके जो कृपा है श्री हनुमान जी महाराज वो भी मर्यादा में ही रहकर कार्य करते हैं, तो उनके दूत भी मर्यादा से वही नहीं हो सकते। तो जो हनुमान जी के दूत कैसे कार्य करते हैं और किस प्रकार आपको बाबा की कृपा प्राप्त हो सकती है, मैं ये आपको बता रहा हूँ, क्योंकि वो बाबा की कृपा हर किसी के लिए है, कोई एक व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है। बाबा की कृपा को हर कोई प्राप्त कर सकता है। क्या चाहिए उनकी कृपा को प्राप्त करने के लिए? आपके जीवन के अंदर बहुत सारा बदलाव चाहिए। बदलाव का मतलब छोटे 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 आपके अंदर त्याग उत्पन्न होने चाहिए। जैसा कि कई बारी हमारे अंदर हम बाबा की परहेज करते हैं तो कई बारी ऐसा लगता है, जैसा कल मेरे पास एक व्यक्ति का फोन आया, वो कहता है जी मैं हनुमान जी को छोड़ना चाहता हूँ। तो और वो हमने पूछा क्यों? कहते हैं बस उनके ना मान लो पूजा के अंदर ना परहेज बहुत है। ऐसा जो है, जब हम छोटे छोटे परहेज, ये क्यों है? क्योंकि जो हनुमान जी महाराज की जो कृपा है वो एक दृढ़ कृपा है, आपके जीवन के ऊपर हमेशा बनी रहेगी लाइफ टाइम तक, अगर आप इस कृपा को प्राप्त कर जाते हो।
लेकिन इस कृपा को प्राप्त करने के लिए आदमी जब संघर्ष ही नहीं करेगा, वो कोई सोचता है कि हमने क्या करा, कोई चीज पैसे में खरीद ले, ये चीज कभी पैसे में नहीं खरीदी जाती, ये आपके अंतर के मन से प्रकट होएगी, आपके अंदर के भाव से प्रकट होएगी। जिस दिन आप हनुमान जी के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित हो जाओगे, उस दिन आपके ऊपर हनुमान जी महाराज के दूत की कृपा अपने आप आने लग जाएगी। लाखों की भीड़ में बाबा अपने बच्चे को पहचानते हैं, लेकिन पहचानने के लिए पहचान बनानी भी पड़ती है। वो पहचान बनाने के लिए अपने आप को तपाना भी पड़ता है। जिस प्रकार से स्वर्ण जो गोल्ड होता है, सोना होता है, वो जितना तपता है उतना ही निखरता है। इसी प्रकार से ये शरीर रूपी जो काया है उस परम पिता परमात्मा की है। जितनी ये तपेगी उतनी ही ये निखरेगी। तपाना भी किस तरीके का होता है? तपाना भक्ति की राह में, बाबा के कार्य की राह में। जो व्यक्ति दुखी है, आप हम कई बार एक बात ये सोच लेते हैं कि हमारा ही कल्याण हो जाए, हम बाबा की भक्ति करते हैं, लेकिन बाबा की भक्ति खुद के लिए तो कार्य करती ही नहीं कभी भी, क्योंकि प्रभु श्री राम का ही कार्य किया है उन्होंने, और कभी अपने सुख के लिए तो कभी कुछ मांगा ही नहीं। तो बाबा की जो कृपा उन्हीं व्यक्तियों पर अधिकतर आती है जो जन कल्याण के कार्य के लिए कार्य करते हैं, और यह कृपा कलयुग में प्रधान रूप में है। जैसा आपको पता है, हनुमान जी अजर और अमर है, और हनुमान जी के जो अजर अमर होने के बावजूद जो कलयुग के अंदर जो प्रकोप बढ़ रहा है, तो इस प्रकोप को कौन सी शक्ति शांत कर सकती है? तो हनुमान जी की कृपा की शक्ति ही शांत कर सकती है। इस कलयुग के अंदर किस देव का नाम हो सकता है? उस निराकार शक्ति का ही नाम हो सकता है, क्योंकि जैसा रिएक्शन होगा ऐसा ही एक्शन होगा। उसी प्रकार से हनुमान जी की कृपा जब उन्हीं व्यक्तियों पर पड़ती है जब कोई सच्चे मन से, निस्वार्थ भाव से।
नहीं तो दूत किन लोगों को मिलते हैं? जैसे कि मतलब कई कहते हैं कि हमें पेशी आती रहती थी, जैसे हमें मतलब वो चीज़ शुद्ध होके दूत बनती है या क्या होता है वो भी बता हाँ।
उस पर तो मैंने एक वीडियो बना रखी है पीछे, आप देख लेना कि दूत कौन होते हैं।
हम्म।
अब जैसा कि जो व्यक्ति मेहंदीपुर बालाजी या हनुमान जी महाराज की भक्ति करता है, जब वो नित्य नेम अपने उस कार्य के प्रति पूर्ण रूप से लगा रहता है, उसी के ऊपर ही मैं ये बात घुमा फिरा के ही ला रहा था, तो लगा रहता है, तो धीरे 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 जब वो व्यक्ति तप जाता है तो वो निखर जाता है। अब उसके दौरान बाबा उसके ऊपर हमेशा कृपा करते हैं। मेहंदीपुर सरकार से या हनुमान जी महाराज से या बालाजी सरकार से दो शक्तिशाली दूत की कृपा उस परिवार पर मिलती है। हनुमान जी के वीर मिलते हैं उस परिवार की रक्षा करने के लिए। तो उसी प्रकार से जब हनुमान जी के वीर आपकी रक्षा करेंगे और बाबा के दूत आपकी रक्षा करेंगे, तो अपने आप ही आपके ऊपर कृपा बरसने लग जाएगी, आपको कहने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन उस कृपा को ये आपके ऊपर डिपेंड होता है कि आप उस कृपा को कितना शक्तिशाली बना सकते हो। मान लीजिए अगर आपके ऊपर कोई एक कृपा आ जाती है, आप क्या करोगे? सबसे पहले क्या करोगे? आप अपना स्वयं का कार्य करोगे। स्वयं के कार्य के लिए तो कभी हनुमान जी ने स्वयं अपने लिए तो सोचा ही नहीं। अगर अपने लिए सोचा तो वो स्वयं राजा के घर पैदा हुए थे, फिर भी वो उन्होंने सुग्रीव की रक्षा करने के लिए वहां पर रहे और फिर उसके बाद राम भक्ति में रहे और आज भी वो राम भक्ति के अंदर ही है। तो स्वयं के खुद के स्वार्थी तो वो कभी थे ही नहीं। अगर खुद के स्वार्थी होती तो सुख चैन छोड़कर राम भक्ति में तो ना लगते। तो आप ये सोचो कि हनुमान जी की जो कृपा है वो कैसे अपने पथ से भटक सकती है, वो भी अपने पथ से नहीं भटक सकती। अब कोई व्यक्ति अगर बाबा के दरबार से जुड़ता है और जब उसके शरीर घर के संकट कटने लग जाते हैं, तब उसका एक नैतिक उद्देश्य मिल जाता है। बाबा की कृपा से उसको दो शक्तिशाली दूत तो जरूर प्राप्त होते हैं, उसके हर की, हर किसी को उसके परिवार की रक्षा के लिए वीर जरूर प्राप्त होते हैं। तो पहले वीर प्राप्त होते हैं, फिर उसके बाद दूत प्राप्त होते हैं। तो उसके दौरान उस जब अगर वो व्यक्ति सच्चे मन से नित्य नेम से हनुमान जी की भक्ति करता है और उनके नाम का प्रचार करता है, कलयुग में राम नाम का प्रचार करता है, तो वो शक्ति, वो जो निराकार शक्ति जो आपको दिखाई नहीं दे रही, वो धीरे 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 आपके ऊपर हमेशा अपनी कृपा के बाद बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। अब कई व्यक्तियों का ऐसा मेरे पास क्वेश्चन आता है कि हमारे पास बाबा के दूत तो हैं पर हमें कुछ दिखाई नहीं देता, कोई सुनाई नहीं देता। तो ये उन्हीं के साथ होता है क्योंकि उन्होंने अपनी शक्ति को ताकतवर नहीं बनाया, उन्होंने अपनी अपनी उस शक्ति को अपनी लिमिट से रख दिया, उस शक्ति की मर्यादा को अपने तक ही रख दिया, अपने तक ही सीमित रह गए। इस शक्ति, ये शक्ति जो है जन कल्याण के कार्य के लिए प्राप्त होती है, खुद के निजी स्वार्थ के कार्य के लिए कभी प्राप्त नहीं होती है। अगर उस शक्ति को आप उस शक्ति का बेनिफिट उठाना चाहते हो तो वो बेनिफिट ऐसे नहीं उठेगा जैसा आप सोच रहे हो। जब आप बाबा के प्रति कार्य करने लग जाओगे, राम नाम का उद्धार करने लग जाओगे, राम नाम का प्रचार करने लग जाओगे, और जब आप गरीबों के सहायक बनने लग जाओगे या किसी भी मुसीबतमंद आदमी की मदद करने लग जाओगे, तो बाबा की कृपा आपके ऊपर कलयुग में, जैसा आपको मैंने शुरू में बोला कि प्रधान रूप के देवता हैं, आपकी सिफारिश अपने आप, आपको तो ये बात पता नहीं, पीछे से आपकी कार्रवाई चल रही होती है, आपके कागज बने हुए हैं, आपके हनुमान जी महाराज के पास पूरी रिपोर्ट जा रही है आपकी, और वो जैसा ही जैसा आप कर रहे हो। और सबसे पहली बात ये होती है कि ऐसे भक्त पे जल्दी कृपा आती है जो बाबा को कभी संदेह की नजर से नहीं देखता, जो बाबा के ऊपर कभी शक नहीं करता या किसी भी प्रकार का बाबा के प्रति वो ये नहीं सोचता, बस वो आ, जैसा अनजान अनजान उसको ये भी नहीं पता कि मेरे पास कोई कृपा भी आ रही है।
डाउटफुल,
ऐसे भक्त की जिसकी आस्था, आप जब हनुमान जी महाराज के समीप जाते हो या बाबा की मूर्ति के संपर्क में आते हो, तब उस दौरान आप सोचो कि आप क्या मांगते हो। सबसे पहली बात, बाबा से कुछ मांगने की आवश्यकता तो होती नहीं। जो स्वयं जगत का पालनहार है, जो जगत का स्वामी है, वो सारी बात जानता है, उसको पता है कि इस बच्चे को क्या जरूरत है, वो हमारे हृदय की आवाज को पहचान सकते हैं। और ऐसे भक्त जब कोई, आप मान लो अगर आप पहली बार चले गए और आपने कुछ नहीं मांगा, दूसरी बार चले गए फिर कुछ नहीं मांगा, तीसरी बार चले गए कुछ नहीं मांगा, सात आठ गेड़े आपने ऐसे लगा दिए और जो आप कुछ डिमांड नहीं रख रहे हो, लेकिन काम क्या है, अब बाबा को भी सोचने पर आपने मजबूर कर दिया कि ये चाहता क्या है। तो यही चीज ऐसी भगत के ऊपर हनुमान जी की जो कृपा है हंड्रेड वन परसेंट आएगी, हंड्रेड वन परसेंट आएगी। आप सच्चे मन से कंटिन्यू बाबा का सुंदरकांड का पाठ कीजिए। और और एक बात और है, पूर्णिमा पर आप हमेशा ही कभी भी पूर्णिमा के दिन कभी खाली मत जाने दीजिए, क्योंकि हनुमान जी की कृपा आपको अवश्य प्राप्त होगी पूर्णिमा पर। और पूर्णिमा से पूर्णिमा तक कंटिन्यू अगर सुंदरकांड के पाठ भी कर सकते हो तो बहुत ही ज्यादा उत्तम है। आप मजबूर कर दीजिए कि बाबा आपकी भक्ति को सुनने पर विवश हो जाए। आप ऐसा अगर मजबूर कर दोगे तो उन्हें आना ही पड़ेगा। जिस प्रकार से ये बात सच्ची है, इसको झुठलाया नहीं जा सकता कि जहां राम का नाम है वहां मेरे प्रभु का काम है। तो ये बात सच्चाई है, जहां आप आनंदित राम का नाम प्रकट करोगे वहां पर हनुमान जी को आज नहीं तो कल तो आना ही पड़ेगा, क्योंकि वो विवश हो जाते हैं। वो ये एक ऐसा नशा है उनके, जो उन, जब आपने वो नशा वहां फैला दिया तो अपने आप ही वो उसी को पाने के लिए आ जाएंगे और आना ही पड़ेगा। और फिर उस परिवार का देखभाल भी करनी पड़ेगी, पालन पोषण भी करना पड़ेगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। गुप्त नवरात्रि आ रही है और जो व्यक्ति सच्चे मन से माँ की आराधना करेंगे, भक्ति करेंगे, उन पे माँ की और बाबा की कृपा भी जरूर मिलेगी। हमने भी वीडियो बना रखी है गुप्त नवरात्रि पर, तो देखना आप जरूर। जय सीताराम।